नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Talk with Punit चैनल में। दोस्तों, आज के नोटिफिकेशन में मैं आपको बताने वाला हूं भारतीय डाक नई भर्ती 2020 के बारे में। इंडियन पोस्ट में ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर भर्ती आई है। योग्यता है यहां पर केवल दसवीं पास और किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। सैलरी मिलेगा चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। तो फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहते हैं वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, सारी जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना है, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सारा कुछ आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। गवर्नमेंट जॉब की नोट अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश सर्कल रिक्रूटमेंट 2020 के बारे में। उत्तर प्रदेश के अंदर ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर भर्ती आई है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, सारा जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं। साथ ही किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए व्हाट्सअप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए इस वैकेंसी के डिटेल्स को देखते हैं। तो दोस्तों फॉर्म की शुरुआत तेईस मार्च दो हज़ार बीस से हो चुकी है और फॉर्म के भरने की लास्ट डेट पंद्रह मई दो हज़ार बीस है। तो जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। फी पेमेंट करने की लास्ट डेट भी पंद्रह मई दो हज़ार बीस है। एग्जाम डेट की बात करें तो एग्जाम डेट अभी तक आया नहीं है, तो जब भी इसका कोई नया अपडेट आएगा तो मैं आपको उसका नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सारा अपडेट आपको मिलता रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस है। साथ ही यहाँ पर S C, S T, physical handicap और फीमेल कैंडिडेट्स को यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करना है। फ़ी पेमेंट करने के लिए आप किसी भी ब्रांच यानी कि हेड ऑफिस में जाकर के पेमेंट कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में जाके आपको फ़ी पेमेंट जमा करना होगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो उत्तर प्रदेश के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी और एज लिमिट यहाँ पर अठारह से चालीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। बात करें अगर हम यहाँ पे वैकेंसी के डिटेल की तो दोस्तों यहाँ पर ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर भर्ती होगी और यहाँ पे टोटल वैकेंसी तीन हज़ार नौ सौ इक्यावन वैकेंसी है। बात करें अगर हम कैटेगरी वाइज तो जनरल की अठारह सौ चौदह वैकेंसी, ओबीसी की एक हज़ार वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के अंदर चौदह वैकेंसी है, एससी के अंदर सत्तर, एसटी की ग्यारह सीटें हैं, पीडब्ल्यूडी ए के अंदर उनतीस, बी के चौबीस और सी की नौ सीटें हैं। टोटल यहाँ पर तीन हज़ार नौ सौ इक्यावन वैकेंसी है। बहुत बड़ी वैकेंसी है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपके जितने भी फ्रेंड है दसवीं पास वो इसके लिए अप्लाई कर सकें। चलिए आप बात करते हैं पेमेंट की। तो यहाँ पे जो आपको सैलरी मिलेगा अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको जो सैलरी मिलेगा चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे दसवीं पास मांगा हुआ है। जो भी दसवीं पास कैंडिडेट से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दसवीं पास नहीं हैं तो अप्लाई मत कीजिएगा। जिनका भी पेंडिंग एग्जाम है वो इस फॉर्म को ना भरें, ठीक है। अगर हम बात करें अदर क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट मांगा हुआ है कम से कम साठ दिन का। साठ दिन का आपके पास कोर्स का सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। बेसिक नॉलेज यहाँ पे कंप्यूटर की मांगी हुई है। कैसे अप्लाई करना है? अप्लाई करना बड़ा सिंपल है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद आप अप्लाई नाउ के लिंक पर जाकर के इस फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म के भरने की लास्ट डेट 15 मई 2020 है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका साइट दे दिया है, ठीक है। तो आपको उस साइट पर क्लिक करके जाना है और फॉर्म को भरना है। जो भी आपका मार्कशीट है उसको अटैच करना है। मार्कशीट वगैरह सारे 200 के बी तक का रखिएगा, तभी वो अटैच होगा। इसके अलावा computer certificate, community certificate, photo, signature और जो भी आपका डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट है, अगर आप डिसेबल हैं तो सर्टिफिकेट लगाइएगा, अदरवाइज मत लगाइएगा, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहे अप्लाई कर लीजिएगा। सिलेक्शन आपका मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। मेरिट लिस्ट पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, यानी कि आपके मार्क्स के ऊपर आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। तो दोस्तों बहुत बड़ी वैकेंसी है, जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहे अप्लाई कर लीजिएगा। और अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।